नमस्कार मैं हूँ विदीशा शांडेल्या और आप सब देख रहे हैं मेरे साथ समाचार एक्सप्रेस कोरोना संकटकाल के चलते बदली परिस्तितियों के बीच इस बार प्रदेश में दिवाली पर बोनस मिलने को लेकर करमचारियों में असमंजस की स्तिती थी लेकिन मुख्य मंत्री के ऐलान के बाद करमियों के चहरे पर रौनक लोट आई है बताय ज़ाराय कि सीम योगी ने ट्वीट कर बोनस देने का ऐलान किया है राजकिय कोश्पर एक हजार बाइस पॉइंट पच्छटर करोड का व्यभार आएगा उत्तर प्रदेश सरकार ने दिवाली के मौके पर 14,82,187 राजय करमियों को बड़ी सौगाद दी है करमियों को साल 2019 से 20 के लिए 30 दिनों के वेतन के बराबर बोनस मिलेगा बोनस के लिए प्रती करमचारी 6,908 रुपे की धनराशी मन्जूर हुई है इसका 75 फीसदी हिस्सा करमचारी भविश्य निदी खाते में जाएगा जबकि 25 फीसदी हिस्सा यानि 1727 रुपे का भुकतान होगा इससे राजकी एकोश्ट पर 1022.75 करोड का व्याभार आएगा मुख्यमंत्री कारियाले ने गुरुवार को ट्वीट कर ये जानकारी दी है कोरोना संकटकाल के चलते बदली परिस्थितियों के बीच इस बार प्रदेश में दिवाली बोनस को लेकर करमचारीयों में असमंजस की स्थिती थी लेकिन मुख्यमंत्री ने एलान कर दिया है कि उन्हें बोनस दिया जाएगा जिसके बाद करमियों के चहरे पर रोनक लोट आई है प्रदेश के समस्त राज पत्रित राज्य करमचारीयों राज के विभागों के कारिय प्रभारित करमचारीयों राज्य वित्व पोशित स्रिक्षन संस्थाओं, स्थानिय निकायों, वेजिला पंचायत के कर्मचारियों तदा दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों को दिवाली पर बोनस मिलेगा पिछले वर्ष की तरह बोनस का 75% धनराशी भविश्य निदी खाते में जमा होगी जबकि 25% धनराशी का नकत भुकतान किया जाएगा जो कर्मचारी भविश्य निदी खाते के सदस्या नहीं है उन्हें धनराशी का हरण कर उससे NSC प्रदान की जाएगी या धनराशी PPF खाते में जमा की जाएगी जो कर्मचारी 31 मार्श 2020 के बाद सेवा निवरत हो चुके हैं अथवा 30 अप्रेल 2021 तक सेवा निवरत होने वाले हैं उनको बोनस की संपूर्ण धनराशी का नकत भुकतान किया जाएगा ऐसे ही लेटे स्टोबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाद अंको इस अंटर्प्राइब